Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
वाकई सबसे बड़ा दंगल था और सबसे बड़ा दंगल फिर प्रधानमंत्री Modi जीत चुके हैं। Himachal में भी BJP की सरकार, गुजरात में फिर वापसी, और इस वापसी के डिटेल्स क्या हैं, इस वापसी की खास बातें क्या हैं, वो स्क्रीन पर आप सुबह से देख रहे हैं। आइए इनको एक बार फिर समझने की कोशिश करते हैं। हार्दिक फैक्टर वाली उनतालीस सीटें थी जो हमने चिन्हित की थी, उनमें उनमें भी BJP आगे रही। जिलों में अगर देखें, अमरेली की पांच सीटों में पांचों कांग्रेस ले गई। इधर भरूच की पांच सीटों में तीन BJP, दो कांग्रेस, छोटा उदयपुर में तीन, तीनों BJP, दाहोद में तीन BJP, तीन कांग्रेस, द्वारका में एक BJP, एक कांग्रेस, कांग्रेस ने वहां छीनी एक सीट, जूनागढ़ में तीन सीटें कांग्रेस ने छीनी, एक अन्य से, दो BJP से, और चार सीट पर पहुंच गया आंकड़ा। महेसाणा में चार तीन का आंकड़ा गया, सात सीटों में चार कांग्रेस, तीन BJP, ये एक पटेल फैक्टर का यहां पर असर रहा। पंचमहाल की पांच सीटों में चार BJP, एक कांग्रेस। सूरत, सूरत की 16 सीटों में 15 BJP, एक कांग्रेस, जो पिछली बार था आंकड़ा, बिल्कुल वही आंकड़ा। सूरत में बहुत माना जा रहा था कि हार्दिक पटेल फैक्टर असर दिखाएगा, लेकिन उसने असर नहीं दिखाया। सौराष्ट्र में जरूर कांग्रेस ने BJP से 16 सीटें छीनी हैं। पाटीदार फैक्टर वाली उनतालीस सीटों में 9 सीटें कांग्रेस ने छीनी है BJP से, 22 और 17 का आंकड़ा पहुंचा। लेकिन ठाकुर फैक्टर वाली तीन सीटें फिर कांग्रेस ने खोई भी हैं। आदिवासी फैक्टर वाली तीन सीटें कांग्रेस ने खोई भी हैं। पहले चरण में कांग्रेस को 19 सीटों का फायदा हुआ पिछली बार के मुकाबले, लेकिन दूसरे से दूसरे चरण में तीन सीटों का, छह सीटों का नुकसान भी हुआ। आप लगातार इन इन जिलों के हिसाब से भी देखेंगे तो सूरत एक अपने आप में पूरी कहानी कहता है, जहां सबसे ज्यादा उम्मीद की जा रही थी, जहां वो इतनी बड़ी रैली हुई हार्दिक पटेल की, वहां 16 सीटें हैं, वहां 15 सीटें BJP जीती, एक सीट कांग्रेस। बिल्कुल वही नतीजा जो पिछली बार था, जैसा जपन भी हमें बार बार बता रहे थे, बिल्कुल वही नतीजा जो पिछली बार था सूरत में। अपने आप में कहानी कहता है कि ये जो इतनी सारी कवायद हुई हार्दिक पटेल की, उसका कोई असर आंकड़ों में देखने को नहीं मिला। सौराष्ट्र में जरूर दिखा, सौराष्ट्र में जरूर कांग्रेस को फायदा हुआ, लेकिन सूरत जैसी जगह में, शहरी इलाकों में वो बिल्कुल फायदा नहीं हुआ। हमारे साथ संजय निरुपम भी कांग्रेस के जुड़ रहे हैं। संजय जी, ये एक जो फर्क 30 सीटों का दिख रहा है कांग्रेस और BJP में, वो शहरी इलाकों का दिख रहा है। वो शहरी इलाके गुजरात में ज्यादा हैं दूसरे राज्यों के बनिस्बत, मतलब एक सौ बयासी में अगर तिरपन सीटें शहरी हैं तो वो ज्यादा कहा जाएगा, और उनमें फिर BJP का ऐसा दबदबा कि दबदबा कि कांग्रेस कहीं भी नहीं है। आप पूरा इलेक्शन लड़ लीजिए, ग्रामीण मुद्दों पे लड़ लीजिए, बाकी चीजों पे लड़ लीजिए, लेकिन शहरी इलाकों में BJP अपने आप सीटें लेकर तीस सीटों का गैप बना गई और फिर जीत गई। तो ये कार्ड वहां पर आप नहीं बना पाए, चुनाव आपने भले ही बहुत अच्छा लड़ा हो।
नहीं, शहरी इलाकों में या ग्रामीण इलाकों में जो भी गुजरात के प्रश्न थे उन प्रश्नों को कांग्रेस पार्टी ने बड़े सशक्त तरीके से लोगों के समक्ष पेश किया। शहर के लोग भी नाराज थे, जैसे गांव के लोग नाराज रहे हैं, चाहे वो जीएसटी का प्रश्न हो या नौजवानों में बेरोजगारी का प्रश्न हो, व्यापारी और जो मजदूर वर्ग है या फिर जो शहरों में।
वो नाराजगी वो नाराजगी आंकड़ों में बदली नहीं, नाराजगी का कुछ रिजल्ट नहीं आया ना।
देखिए मैं देखिए अब मैं अब अगली बात जो बोलूंगा शायद आप उससे सहमत नहीं होंगे। ये गुजरात की जनता का फैसला नहीं है, ये ईवीएम का फैसला है। और हम प्रारंभ से कह रहे हैं, जिस गुजरात में दो साल से सूखा पड़ा है, जिस गुजरात के एक बार सुन लीजिए, आप पूरी बात सुन लो।
ऐसा है संजय जी, संजय जी एक मिनट, संजय जी दो सेकंड, दो सेकंड।
नहीं भाई, पूरी बात ना, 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 नहीं, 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 ना, अब मेरी बात सुन लीजिए, अब मेरी बात सुनिए।
संजय जी अहमदाबाद में आज सुबह, अहमदाबाद में आज सुबह कांग्रेस के जो आपको डिजिटल सेल के हेड थे उन्होंने कहा कि ईवीएम बहुत ठीक से काम कर रही है।
अरे यार मेरी बात तो सुनो ना साहब।
तब आपका कांग्रेस पार्टी इक्यानवे सीट पे थी और भारतीय जनता पार्टी जो थी वो सत्तासी सीट पे थी।
अच्छा, मैं अब अपना जवाब,
तब ईवीएम आज सुबह जो था वो बहुत अच्छा काम कर रहा था।
आप जरा,
अब जो है, अब जो है, अब जो है वो भारतीय जनता पार्टी 106 पे पहुंच गई है।
अच्छा आप मुझे हराने के लिए बैठेंगे मेरा सवाल, सवाल का जवाब देने के लिए?
तब ईवीएम माल फंक्शन, अरे कितना दरबारी लोग आप, आप राहुल गांधी को बचाने की कोशिश करेंगे।
अरे।